हेलो दोस्तों, क्या हाल है? मेरा नाम है अलाउद्दीन। आज का इस वीडियो में बात करने वाला हूँ, अगर आप Oppo Reno 8 Pro use करते तो आपके लिए बहुत ही बड़ी गुड न्यूज है। ColorOS 14 का जो अपडेट है, Android 14 का जो अपडेट है, आपको रोल आउट कर दिया गया। अपडेट करने के बाद दोस्तों, ColorOS 14 update करने के बाद आपको क्या-क्या फीचर देखने को मिलेंगे, क्या-क्या आपको चेंज होगा आपको देखने को मिलेंगे, इस वीडियो में आपको फुल रिव्यू करने वाला हूँ। वीडियो को एंड तक बने रहे, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब चलिए हम बात कर लेता हूँ, अगर आप Oppo Reno 8 Pro use करते हैं तो आपके लिए बहुत ही बड़ी गुड न्यूज है। ColorOS 14 का जो अपडेट है आपको रोल आउट कर दिया गया, इसमें आपको लेटेस्ट वर्जन देखने को मिल जाएंगे। 11.f.09 का आपको लेटेस्ट वर्जन देखने को मिल जाएंगे। अपडेट साइज की बात करें तो अपडेट साइज आपको देखने को मिल जाएंगे साढ़े छः जी बी का आसपास आपको अपडेट देखने को मिला है, साढ़े छः जी बी का आसपास आपको अपडेट देखने को मिला है। दोस्तों ये अल्फा वर्जन देखने को मिला है, इसका मतलब है कि ये ट्रायल अपडेट अभी देखने को मिला है, अर्ली एक्सेस का अपडेट देखने को मिला है। ये अपडेट अभी लिमिटेड यूजर को देखने को मिलेगा। अगर आपको देखने को नहीं मिला Realme 8 Pro में तो आपको मिल जाएंगे, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब चलिए हम बात कर लेता हूँ कि इस अपडेट के बाद आपको क्या-क्या फीचर देखने को मिल जाएंगे। अब चलिए हम बात कर लेता हूँ कि ColorOS 14 update के बाद, Android 14 update के बाद Oppo Reno 8 Pro में आपको क्या-क्या फीचर देखने को मिल जाएंगे। होम स्क्रीन से स्टार्ट करते हैं। होम स्क्रीन पर दोस्तों आपको क्या-क्या आपको फीचर देखने को मिला, क्या चेंज लॉग आपको देखने को मिला, चलिए मैं बता देता हूँ। सबसे पहले आपको चेंज लॉग आपको देखने को मिलेगा, चेंज आपको देखने को मिलेगा, फीचर देखने को मिलेगा। यहाँ पे होम स्क्रीन पे देख सकते हो कि यहाँ पे नया सर्च बार का ऑप्शन देखने को मिला है ColorOS 14 update के बाद। ये मुझे काफ़ी सही लगा। आईफोन की तरह दोस्तों आपको ये सर्च बार का ऑप्शन देखने को मिला है। यहाँ पे टैप करोगे यहाँ पे सर्च करने का ऑप्शन देखने को मिलेगा, कोई भी एप्लीकेशन यहाँ से सर्च कर पाओगे। ये फीचर मुझे दोस्तों काफ़ी सही लगा, बिल्कुल आईफोन का फीचर आपको देखने को मिला है ये फीचर। और दोस्तों आपको चेंज आपको ये देखने को मिला है, यहाँ पे देख सकते हो होम स्क्रीन पर ए बी सी डी का ऑप्शन देखने को मिला है, ये भी मुझे काफ़ी सही लगा। दोस्तों नेक्स्ट फीचर की बात करें तो यहाँ पे दोस्तों फीडबैक का एक, एक एप्लीकेशन देखने को मिला है, फीडबैक का एक एप्लीकेशन देखने को मिला है। ओप्पो वालों को आप फीडबैक भेज सकते हो, मोबाइल में कुछ भी प्रॉब्लम हो ओप्पो वालों को आप फीडबैक भेज सकते हो, ये फीचर देखने को मिला है। बाकी इसके अलावा दोस्तों आपको कोई भी नया फीचर देखने को नहीं मिला है Oppo Reno 8 Pro में। नेक्स्ट फीचर आपको देखने को मिल जाएगा ColorOS 14 update के बाद नोटिफिकेशन बार को लेकर। नोटिफिकेशन बार का लुक दोस्तों आपको इस तरह से देखने को मिल जाएगा। इसमें ज़्यादा कुछ चेंज देखने को नहीं मिला है। इसमें दोस्तों आपको क्या क्या चेंज देखने को मिला चलिए मैं बता देता हूँ। इसका जो आइकन जो है वो आपको डार्क में देखने को मिलेगा, ये मुझे काफ़ी सही लग रहा है, काफ़ी खूबसूरत भी लग रहा है। और दोस्तों नया ऐड किया गया म्यूजिक का जो ऑप्शन है ये भी नया ऐड किया गया है, बिल्कुल आईफोन की तरह आपको ये म्यूजिक ऐड किया गया है, मुझे काफ़ी सही लगा ये फीचर। म्यूजिक का जो ऑप्शन ऐड किया गया है। पहले क्या होता था कि आपको बैकग्राउंड में म्यूजिक प्ले करके आपको क्लोज छोड़ना पड़ता था, तब ये म्यूजिक का ऑप्शन देखने को मिलता था।
बट दोस्तों अब ये करने की जरूरत नहीं है, आपको ऑलरेडी पहले से म्यूजिक का ऑप्शन है नया ऐड किया गया है। फीचर की बात करें तो फीचर आपको वही देखने को मिलेगा जो आपको ColorOS 13 में आपको देखने को मिल रहा था, फीचर आपको वही देखने को मिला है। हल्का फुल्का आपको चेंज देखने को मिला है। इसका दोस्तों आपको कोई भी नया फीचर देखने को नहीं मिला है। नेक्स्ट फीचर आपको देखने को मिल जाएगा ColorOS 14 update के बाद सेटिंग ओपन कर लेना आपको। मोबाइल के सेटिंग ओपन करने के बाद दोस्तों आपको सेटिंग का लुक दोस्तों आपको चेंज देखने को मिलेगा। इसका जो आइकन जो देख रहे हैं इसका डिजाइन आपको थोड़ा सा चेंज देखने को मिला, ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिला। इसका दोस्तों हर सेटिंग के नीचे दोस्तों अलग अलग आपको लाइन देखने को मिला है। जैसे आपको कॉपी में लाइन देखने को मिलता है उसी तरह दोस्तों आपको लाइन देखने को मिला है। वाईफाई के नीचे दोस्तों एक लाइन देखने को मिला है, मोबाइल नेटवर्क के नीचे एक लाइन देखने को मिला है, ब्लूटूथ ब्लूटूथ के नीचे दोस्तों एक लाइन देखने को मिला है। हर सेटिंग के नीचे दोस्तों एक लाइन देखने को मिला है। ये मुझे काफ़ी सही लगा ColorOS 14 update के बाद सेटिंग का लुक दोस्तों बिल्कुल चेंज देखने को मिला है। दोस्तों फीचर आपको क्या क्या देखने को मिला सेटिंग में, चलिए मैं बता देता हूँ। वॉलपेपर एंड स्टाइल में मैं क्लिक करता हूँ, इसमें आपको कुछ भी चेंज देखने को नहीं मिला है। जो आपको ColorOS 13 में देखने को मिलता है वही आपको देखने को मिला है। Home screen and lock screen में मैं क्लिक करता हूँ, इसमें दोस्तों एक नया फीचर आपको देखने को मिला है। लॉक स्क्रीन शॉर्ट शॉर्टकट में आपको क्लिक करना है, एक टॉर्च का ऑप्शन देखने को मिला है। बिल्कुल ये आईफोन का फीचर आपको देखने को मिला है। यहाँ पे लॉक स्क्रीन में क्लिक करता लॉक कर देता अपना मोबाइल को। लॉक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं एक टॉर्च का ऑप्शन देखने को मिला है। बिल्कुल आईफोन का ये फीचर आपको देखने को मिला है। ये फीचर मुझे काफ़ी सही लगा ColorOS 14 update के बाद। नेक्स्ट फीचर की बात करें तो सेटिंग में और क्या क्या देखने को मिल जाएगा। डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में मैं आप क्लिक करता हूँ, इसका लुक दोस्तों आपको चेंज देखने को नहीं मिला है। ColorOS 13 में आपको जो देखने को मिला था वही आपको सेम टू सेम फीचर आपको देखने को मिला है। बस यहाँ पे नीचे मैं स्लाइड करता हूँ। स्लाइड करने के बाद यहाँ पे सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में मैं क्लिक करता हूँ। इसका लुक दोस्तों आपको चेंज देखने को मिला है। इसका लुक दोस्तों आपको 100% चेंज देखने को मिला है। यहाँ पे दोस्तों फिंगरप्रिंट का जो ऑप्शन था यहाँ से हाइड किया गया है। यहाँ पर दोस्तों फिंगरप्रिंट का ऑप्शन है हाइड किया गया है। अब यहाँ से फिंगरप्रिंट कैसे आप लगा पाओगे? फिंगरप्रिंट लगाने के लिए दोस्तों आपको यहाँ डिवाइस लॉक का जो ऑप्शन देखने को मिला है उस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों screen lock, face and fingerprint lock, यहाँ से आप फिंगरप्रिंट लॉक आप लगा पाओगे। इसका लुक दोस्तों बिल्कुल चेंज देखने को मिला है। ये मुझे फीचर काफ़ी सही लगा। आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। बैटरी में क्लिक करता हूँ। बैटरी में क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं इसका लुक दोस्तों आपको इस तरह से देखने को मिला है। इसमें ज़्यादा कुछ चेंज देखने को नहीं मिला है। फीचर की बात करें दोस्तों यहाँ पे स्मार्ट चार्जिंग का ऑप्शन देखने को मिला है। स्टॉप चार्जिंग 80% आपको ऑप्शन देखने को मिला है। ये दो नया फीचर आपको देखने को मिला है ColorOS 14 update के बाद। इसके बाद दोस्तों आपको कुछ भी नया फीचर देखने को नहीं मिला इस सेटिंग में। नेक्स्ट फीचर आपको देखने को मिल जाएगा ColorOS 14 update के बाद आपको मोबाइल का जो कैमरा है ओपन कर लेना है। कैमरा ओपन करने के बाद दोस्तों कैमरा में तो कुछ भी आपको नया फीचर देखने को नहीं मिला है, बट दोस्तों आपका इसका लुक चेंज किया गया है। चलिए मैं बता देता हूँ क्या आपको चेंज देखने को मिला है। यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे इसको इस तरह से नीचे स्लाइड करते हैं, इसका लुक दोस्तों आपको ColorOS 14 update के बाद, Android 14 update के बाद आपको चेंज देखने को मिला है, सारा चीज़ आपको शॉर्ट कर दिया गया। ये मुझे काफ़ी सही लगा। इसका लुक दोस्तों आपको कैसा लगा ColorOS 14 update के बाद आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। फीचर की बात करें कुछ भी नया फीचर देखने को नहीं मिला है। ColorOS 14 update के बाद कैमरा को लेकर दोस्तों ऑप्टिमाइज किया गया, कैमरा परफॉर्मेंस अच्छा किया गया, कैमरा क्वालिटी आप आपको अच्छा देखने को मिलेगा ColorOS 14 update के बाद। फीचर की बात करें तो इसमें आपको कुछ भी नया फीचर देखने को नहीं मिला है। नेक्स्ट फीचर आपको देखने को मिल जाएगा ColorOS 14 update के बाद लॉक स्क्रीन में। आपको लॉक स्क्रीन आपको मोबाइल को कर लेना है। उसके बाद तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका लुक दोस्तों आपको चेंज देखने को मिला है। आप जो पैटर्न लॉक लगाते हैं, मोबाइल के जो लॉक खोलने के लिए पिन डालते हैं, इसका लुक दोस्तों आपको आईफोन की तरह आपको देखने को मिला है। यहाँ पे देख सकते हैं हर जैसे कि एक की जगह जैसे एक जो लिखा हुआ है इसमें आपको गोल गोल आपको देखने को मिल रहा है, गोलाई टाइप का व्हाइट कलर का आपको देखने को मिल रहा है। ये बिल्कुल आईफोन की तरह इसका लुक देखने को मिला है। ये मुझे काफ़ी सही लगा। आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना।
नेक्स्ट।
नेक्स्ट फीचर की बात करें तो नेक्स्ट फीचर आपको क्या देखने को मिलेगा, क्या चेंज लॉक आपको देखने को मिला है। चेंज लॉक की बात करें तो Android 14 का आपको लेटेस्ट वर्जन देखने को मिला है। यहाँ पे दोस्तों 5 अक्टूबर का आपको सिक्योरिटी पैच आपको देखने को मिला है। 5 अक्टूबर का आपको सिक्योरिटी पैच आपको देखने को मिला है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं एंड्रॉइड वर्जन पे मैं क्लिक करता हूँ, Android 14 का जो अपडेट है आपको देखने को मिल चुका है। ये नया आपको चेंज देखने को मिला है। इसका लुक देख सकते हो आपको किस तरह से देखने को मिल चुका है। आपको जो इंपॉर्टेंट फीचर था मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। आपको पता चल चुका है कि ColorOS 14 update के बाद आपको क्या-क्या फीचर देखने को मिला है।
मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको पता चल चुका है कि अगर आप Oppo Reno 8 Pro use करते ColorOS 14 update के बाद, Android 14 update के बाद आपको क्या-क्या फीचर देखने को मिला है, क्या लेटेस्ट वर्जन देखने को मिला है, इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता चल ही चुका होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद है दोस्तों प्लीज प्लीज लाइक करें, कमेंट करके बताएं दोस्तों वीडियो कैसा लगा। अगर आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। बहुत सारे भाई ने मुझे कमेंट करके पूछ रहे थे भाई आपका नाम क्या है। दोस्तों मेरा नाम है अलाउद्दीन। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर दे। सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन दबा के ऑल पे प्रेस जरूर करें। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।